गुरुग्राम के सुशांत लोक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल हुए सी एम खट्टर। सेवा दिवस के रूप में मनाया गया प्रधानमंत्री का जन्मदिन। इसी कड़ी में गुरुग्राम में ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन हुआ।
सत्रह सितंबर हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का आज जन्मदिन है और आज ये जो सेवा समर्पण का बीसा पर्व ये शुरू हो रहा है लगातार।
रेवाड़ी शहरवासियों को रेलवे अंडरपास की बड़ी सौगात मिली। केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने फीता काटकर उद्घाटन दिखाया किया, अंडरपास को हरी झंडी दिखाई।
बहुत सालों से है। ख़ास तौर के ऊपर जो इस तरफ जाते हैं गांव की तरफ को, तो उनके लिए तो बहुत दिक्कत थी, शहर में जाने के लिए भी दिक्कत थी। हमने फाउंडेशन स्टोन रखा था केंद्र सरकार की तरफ।
हरियाणा में अब पहले से तीसरी की कक्षाएं बीस सितंबर से खोली जा रही हैं। इसको लेकर शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने जानकारी दी और बताया कि पचपन प्रतिशत छात्र स्कूलों में पहुंच रहे हैं, परिणाम अच्छे मिले हैं, हालात बिल्कुल सही हैं।
चौवन है। जिस प्रकार से हमने पहले स्कूल खोला, मैंने उस टाइम भी कहा था कि हम स्टेप बाय स्टेप स्कूल खोलेंगे और जैसी परिस्थितियाँ होंगी उसके अनुसार ही निर्णय लेंगे, क्योंकि जब हमने स्कूल पहले खोला तब भी काफ़ी सवाल इस प्रकार से।
हरियाणा शिक्षा विभाग ने आठवीं कक्षा के लिए बोर्ड शुरू करने का फैसला किया। इस संदर्भ में शिक्षा विभाग ने सभी जिला शिक्षा अधिकारियों से जिलों में सभी अन्य बोर्ड्स के स्कूलों की सूची मांगी है।
शिक्षा बोर्ड पाँचवीं, आठवीं, दसवीं और बारहवीं की बोर्ड की परीक्षाएं लेता था, लेकिन बीच में जब ट्राइमेस्टर सिस्टम आ गया और आर टी लागू हो गया तो उसमें दसवीं बारहवीं की परीक्षाएं होने लगी थी। लेकिन अब माननीय गवर्नर।
कुरुक्षेत्र में लघु सचिवालय में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के इतिहास को दर्शाती चार दिवसीय प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया। थानेसर नगर पालिका की निवर्तमान अध्यक्ष उमा सुधा ने इसका उद्घाटन किया। आजादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ देश भर में आजादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाई जा रही है।
आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर, जो कि आज़ादी का महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। आ, इस समय यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी पैनल्स हैं जिन पर कि अठारह सौ सत्तावन के जो भी इवेंट्स हुए थे उनको डिस्प्ले किया।
डी डब्ल्यू यू आर ने गेहूं की तीन नई किस्म डी बी डब्ल्यू दो सौ छियानवे, तीन सौ सत्ताईस और तीन सौ बत्तीस रिलीज की। ये किस्में हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी यू पी के लिए उत्पादन और पोषक तत्वों के लिहाज से उत्तम मानी गई हैं।
तो ये जानकारी आप लोग समय से पूर्व उनको देंगे कि संस्थान में ये ये नई किस्में हैं जिनका बीज उपलब्ध है। चूँकि जब हम उसको प्राइवेट सीड ग्रोवर्स के साथ अंडरस्टैंडिंग एग्रीमेंट।
कुरुक्षेत्र में शाहबाद सहकारी शुगर मिल को बंद करने के फैसले का किसानों ने विरोध करना शुरू कर दिया। इस कड़ी में किसानों की ओर से एक पंचायत की गई, जिसमें फैसला लिया गया कि नारायणगढ़ मिल का गन्ना शाहबाद शुगर मिल नहीं गिरने दिया जाएगा।
शुगर मिल है उसको बंद कराया जाएगा और उसका जो गन्ना है वो तीन मिलों में भेजा जाएगा, यमुनानगर, बासों और शाहबाद में। तो उस चिट्ठी के आधार पर आज यहाँ पंचायत रखी थी और पंचायत में ये फैसला।
सिंघू बॉर्डर पर एक तरफ से रास्ता खुलवाने की मांग को लेकर उद्योगपति लामबंद हुए। उद्योगपतियों ने मुख्यमंत्री और सरकार द्वारा गठित की गई हाई पावर कमेटी से जल्द किसानों से बातचीत का एक तरफ का रास्ता खुलवाने की मांग की।
का ये काम है कि किसानों ने बॉर्डर को ब्लॉक कर रखा है, वो क्यों कर रखा है? सरकार किसानों से बॉर्डर खाली करवाए, वो कैसे करवाना वो सरकार का काम है। और सबसे बड़ी बात, क्यों नहीं करवा रही? यदि किसानों की गलती है तो उनको।
वैक्सीनेशन मामले में अंबाला जिले ने नए आयाम हासिल किए। अंबाला स्वास्थ्य विभाग द्वारा सौ फीसद एलिजिबल जनसंख्या सात लाख नब्बे हजार को वैक्सीन की पहली डोज लगाई जा चुकी है। दूसरी डोज भी पचास प्रतिशत जनसंख्या को लगाई जा चुकी है।
कोविन पोर्टल के अनुसार देखें तो अब तक हमारी जो टोटल पॉपुलेशन, जिसको टोटल डोजेज जो अब तक लग चुकी है वो बारह लाख एक हज़ार तिरानवे है, जिसमें फर्स्ट डोज आठ लाख तीन सौ पाँच बेनिफिशरीज को लग चुकी है।
कोविड नाइन्टीन की रोकथाम के लिए लगातार कोविड वैक्सीनेशन कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसके साथ ही जिला यमुनानगर में सोलह सितंबर से उन्नीस सितंबर तक राधा स्वामी सत्संग भवन तेजली में लगातार चौबीस घंटे कोविड वैक्सीनेशन किया जा रहा है।
आज से शुरू किया है, आरंभ किया है, जहां पे आज सुबह से लेकर लगातार चार दिन तक।